Hello everyone, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam academy पर। Exam Academy आप सभी तक भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, Associate Professor और assistant professor से रिलेटेड जो भी रिक्रूटमेंट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करता रहता है। इस नोटिफिकेशन के ऊपर हम इस VIDEO में जानने का प्रयास करेंगे कि ये रिक्रूटमेंट कहाँ से निकल कर आया हुआ है, अब कितनी सीटों पर यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, एप्लीकेशन फ़ीस क्या है और फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट यहाँ पर रखा गया है वो क्या रखा गया है। तो इन सभी चीज़ों को डिटेल्स में समझने के लिए VIDEO में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए हमारे VIDEO के माध्यम से बनाए जा रहे हैं वो आप लोगों तक समय पर पहुंचता रहे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देख लेते हैं इस फॉर्म का जो इम्पॉर्टेंट डेट्स है वो क्या रखा गया है। तो अगर आप यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जो लास्ट डेट रखा गया है receipt hard copy of application का वो 22 जनवरी 2024 का डेट रखा गया है। 22 जनवरी से पहले आप फॉर्म फिलअप कर लें, यही इसका लास्ट डेट रखा गया है। यहाँ पर जो इम्पॉर्टेंट लिंक हैं जहाँ से आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करना है और ये जो नोटिफिकेशन है ये नोटिफिकेशन भी आपको इसी वेबसाइट पर मिल जाएगा जो कि S G P G I M S dot O R G dot in पर उपलब्ध है। आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जिस डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और जिस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एक, एक ही नोटिफिकेशन में इन्होंने चार डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पर यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। तो जैसे कि आप अगर assistant professor के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो सैलरी आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है वो लेवल ट्वेल्व का पे स्केल यहाँ पर रखा गया है। एक लाख एक हज़ार पाँच सौ रुपये से एक लाख सड़सठ हज़ार चार सौ रुपये तक यहाँ पर सैलरी आपको पर मंथ के हिसाब से प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं अगर आप Associate Professor के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर लेवल थर्टीन ए वन का पे स्केल रखा गया है जिसमें आप लोगों को एक लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ रुपये से दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये तक का यहाँ आप लोगों को सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है। एडिशनल प्रोफेसर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं या फिर आप यहाँ पर अपॉइंट कर लिए जाते हैं तो जो सैलरी यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है वो लेवल थर्टीन ए का रखा गया है जिसमें आप लोगों को एक लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ की सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं अगर आप प्रोफेसर के लिए अपॉइंट होते हैं तो फोर्टीन ए लेवल का पे स्केल यहाँ पर रखा गया है एक लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ रुपये से दो लाख बीस हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पर सैलरी आपको पर मंथ प्रोवाइड कराई जाएगी। जिन डिपार्टमेंट से यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं उसमें ओबीएस एंड गायनी में यहाँ पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ इंडोक्राइन सर्जरी में रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। डिपार्टमेंट ऑफ इंडोक्रिनोलॉजी में रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। इमरजेंसी मेडिसिन से रिक्रूटमेंट आया हुआ है। एनेस्थेसियोलॉजी से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। ओटीओ राइनो से यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। क्लिनिकल इम्यूनोलॉजी में यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। Cardiology, critical care medicine, nuclear medicine, neurology, neuro neurology, chemistry, neurosurgery, neonatology, neurotherapy, nephrology, plastic surgery, pulmonary medicine, paediatric paediatric surgical super pathology, biostatistics, health informatics, microbiology, molecular medicine, medical genetics, urology, radio diagnosis, radiotherapy, hospital administration, haematology, clinical से यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। वहीं लीवर ट्रांसप्लांट यूनिट के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए हैं professor, associate professor, additional professor और प्रोफेसर के पोस्ट पर। तो यहाँ पर जो पोस्ट निकल कर आए हुए हैं उसके रिलेटेड जो क्वालिफिकेशन है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। आप अगर ये इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आप जिस डिपार्टमेंट से फॉर्म अप्लाई करते हैं उसका जो क्वालिफिकेशन है यहाँ से आप देख सकते हैं। हैं। यहाँ पर जो एज लिमिट रखी गई है वो 50 इयर्स रखा गया है। 50 साल से कम उम्र के जो भी कैंडिडेट हैं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर जो एप्लीकेशन फ़ीस मांगे जा रहे हैं दो हज़ार रुपये जनरल कैटेगरीज़ में मांगे गए हैं और एक हज़ार रुपये यहाँ पर O B C, S C, S T, P W D और ई डब्ल्यू एस के जो कैटेगरीज़ के स्टूडेंट हैं उत्तर प्रदेश के रहने वाले, उनके लिए यहाँ पर एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और और रिलेटेड सब्जेक्ट में आप लोगों के पास क्वालिफिकेशन है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन करने का लास्ट डेट जो यहाँ पर रखा गया है वो 22 जनवरी 2023 का डेट रखा गया है। 22 जनवरी तक आप Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science जो कि रायबरेली लखनऊ में इस्टेब्लिश्ड है, यहाँ का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर किसी तरीके की अगर आप लोगों को फॉर्म से संबंधित परेशानी आती है तो आप इनके हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो गाइस इस तरीके के और भी वीडियो आप लोगों को चैनल के माध्यम से मिलते रहते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.